Grand Vitara versus Grand Rider दोस्तों, चॉइस आप लोगों की है। दोनों भी सिग्मा वेरिएंट है, बेस वेरिएंट है ग्रैंड विटारा का। ये कार में हमने मारुति जेन्युइन के एलॉय व्हील इंस्टॉल किए हुए हैं जो 17 इंचेस के आते हैं और ये कार में हमने टू टोन नहीं किया हुआ है, जो हाई ग्लॉस पीपीएफ हम करते हैं। Roof rail, door visor, lower window garnish हमने इंस्टॉल की हुई है। लुक और स्टैंड आउट आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी यही कार है, इसके अंदर हमने 18 इंचेस के the diamond cut alloy wheel install किए हुए हैं दोस्तों। एक लुक देखिए, एक स्टैंड आउट देखिए, ये एलॉय व्हील के साथ और वो एलॉय व्हील के साथ चॉइस आपकी है। वो ग्यारह हज़ार रुपया पर पीस आते हैं, ये थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ पर पीस आते हैं और टायर अपग्रेड का भी कोई चार्जेस नहीं है दोस्तों। तो क्यों ना GRAND RYDER बनाई जाए। आज तो कंपैरिजन का मौका भी मिल गया। मेरे GRAND RYDER के भी आपने वीडियो देखे हुए हैं, विटारा के भी देखे हुए हैं, लेकिन आज मौका भी मिल गया दोनों भी कार को एक साथ रखने का। तो आप प्लीज़ मुझे बताना कि कौन सी कार ज़्यादा अच्छी लग रही है। ये कार को हमने टू टोन किया हुआ है, हाई ग्लॉस गरवारे की पीपीएफ हमने इंस्टॉल की हुई है द नेक्सा ब्लू कलर के अंदर। टू टोन कोई भी कार रहे अल्टीमेट ही दिखती है, लेकिन अगर उसके अंदर 18 इंचेस के एलॉय व्हील लगते हैं ना, उसकी कुछ बात ही कुछ और होती है। Interior of both the cars में इसमें हमने ब्राउन कलर का इंटीरियर किया हुआ है दोस्तों। एक एक लेदर रैपिंग आप देख सकते हैं, फिटमेंट एंड द फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं कि हम किस तरीके से करते हैं, और सीट कवर की भी फिटमेंट एंड द फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। फ्रंट की भी जो लेदर डोर रैपिंग है हमारी, एक एक स्टिचिंग वर्क आप चेकआउट कर सकते हैं। सीट कवर ड्यूअल टोन का हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया है विद द सेंटर परफोरेशन के साथ। इसमें स्टीयरिंग हमने चेंज नहीं की हुई है। डैशबोर्ड की भी लेदर रैपिंग आप चेकआउट कर सकते हैं, हमने ब्राउन कलर की ही इंस्टॉल की हुई है। एंड यस, ये कार में भी 10.38 का इंचेस का प्लेयर हमने इंस्टॉल किया और एलईडी किट इंस्टॉल की है। अभी GRAND RYDER में आते हैं। GRAND RYDER बोल दिया तो धूम धड़ाका तो होना ही है दोस्तों। This is the luxurious interior, luxurious the champagne gold interior हमने ये कार के अंदर किया हुआ है, क्योंकि ये कार में जो इंटीरियर स्टाइलिंग किट भी है जो टॉप वेरिएंट में आती है, शैंपेन गोल्ड कलर की हमने इंस्टॉल की है। इसके अंदर एग्जिस्टिंग सिल्वर कलर की ही लग के आती थी। डोर रैपिंग की जस्ट सी द फिनिशिंग दोस्तों कि हम किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं। एक एक सीट कवर की फिटमेंट, फिनिशिंग, आर्मरेस्ट आप चेकआउट कर सकते हैं। सेम कलर की मैट्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की है। और ये कार में all the pillar A, B and C तीनों भी पिलर हमने लेदर रैप किए हैं और टॉप भी हमने ब्लैक कलर का किया हुआ है ये कार के अंदर, क्योंकि अगर लग्जूरियस इंटीरियर की मैं बात करूं तो लग्जूरियस इंटीरियर ही अधूरा है दोस्तों अगर मैं टॉप को मैं ब्लैक नहीं करूंगा। एक एक फिर से मैं बोलूंगा, leather wrapping with the champagne gold की इंटीरियर स्टाइलिंग किट है, डैशबोर्ड की लेदर रैपिंग वर्क हमारी, प्लेयर की fitment and the finishing, high gloss के हमारे एसी के जो पैनल्स हैं, गियर लीवर के जो नॉब्स है, उसकी रिंग है दोस्तों, सीट कवर की फिटमेंट, फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। ये कार में द डी कट स्टेयरिंग भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है, क्योंकि उसमें ब्लूटूथ के स्विचेस नहीं लग के आते हैं, तो हमने स्टेयरिंग भी डी कट वाला द स्पोर्ट्स स्टेयरिंग हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है। पूरी कार के अंदर विकुल की फिल्म हमने इंस्टॉल की है। तो चॉइस आपकी है, ग्रैंड विटारा या ग्रैंड राइडर, लेकिन Grand Rider value for money है दोस्तों। लुक देखिए, स्टैंड आउट देखिए, ये अल्फा है, जीटा है, अल्फा प्लस है, सिग्मा है, एक ही अलॉय व्हील है, लेकिन कुछ अलग चाहिए, कुछ स्टैंड आउट चाहिए। एक 50 ग्रैंड विटारा में अपनी कार हमको पहचानने की है कि कुछ अलग कैसे है, तो ये चीज़ में आएंगे। और दोस्तों 100% सक्सेस है ये एलॉय व्हील, क्योंकि ये जेन्युइन है, ये टुसॉन के आते हैं। मेरी क्रेटॉन की जो सीरीज सक्सेसफुल हुई है ये एलॉय व्हील के वजह से, मेरे ग्रैंड राइडर की जो सक्सेसफुल हुई है सीरीज ये सिर्फ एलॉय व्हील के लिए। और दोस्तों ये ग्रैब कर लीजिए मौका, ये एलॉय व्हील जब आज से एक साल पहले मैंने अल्कजर में लगाए थे, ये थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ के पर पीस थे, अभी तेरह हज़ार है, पता नहीं क्यों, जब तक मौका है बढ़ा लीजिए, लेकिन ये कीमत तो बढ़ेगी पक्का दोस्तों, तो उससे पहले चॉइस आपकी है। तो ये वीडियो, ये कंपैरिजन आपको किस तरीके से लगा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। Drive safely and thank you friends once again.